आइए दोस्तों जानते हैं कि हमारा मोबाइल फ़ोन स्लो चार्ज क्यों होता है। आज आपको मैं थ्योरिकल भी बताऊंगा और आपको प्रैक्टिकल भी बताऊंगा। ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। तो चलिए मियाँ शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बिट्टू और आप देख रहे हैं टेक्निकल Bittoo Phone. इस चैनल पर आपको खुद से अपना मोबाइल फ़ोन रिपेयर करने की टिप्स एंड ट्रिक्स मिलती रहती हैं और मिलती रहेंगी। चलिए Step-by-step जानते हैं कि आप खुद से घर पर ही कैसे अपने मोबाइल फ़ोन को रिपेयर कर पाएंगे, अपने चार्जिंग जैक को क्लीन कर पाएंगे। काफ़ी लोगों की क्वारी होती है कि हम अपने जैक को कैसे साफ़ करें मोबाइल का। कोई कहता है टूथपिक से साफ़ करना चाहिए, आपस में एक दूसरे से सलाह बनाए रहते हैं कि कोई कहता है कि सुई से, कोई कहता है कि ब्लेड से कर लीजिए। तो आज की वीडियो में आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। मैं मोबाइल रिपेयर वाला जैसे दुकान पे काम करता हूं वैसे ही आपको यहां बताने की कोशिश करूंगा। अगर आपका फ़ोन सडनली स्लो चार्ज करने लगे तो आपको दुकान की तरफ नहीं भागना है। सबसे पहले मैं जो वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वो काम कीजिएगा, आपके मोबाइल फ़ोन की चार्जिंग डेफिनेटली ठीक हो जाएगी, इस चीज़ की गारंटी मैं देता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूँगा। सबसे पहले नंबर पर आपको Data Cable चेंज करके देखनी है। हो सकता है आपकी Data Cable ख़राब हो गई हो, उसकी वजह से भी स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम आती है। तो ज़रूरी नहीं है आपको ख़रीदनी है, आप किसी दूसरे मोबाइल की या किसी दोस्त से, रिश्तेदार से कहीं से लेके आधा एक घंटा उसको ट्राई मार लीजिए। अगर Data Cable से प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है तो दूसरी Data Cable खरीद लो। पहले नंबर पे ये हो गया। दूसरे नंबर पे आप अडेप्टर को चेंज करके देखिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है अडेप्टर के अंदर जो कैपेसिटर वगैरह लगे होते हैं ना, ये खराब होने की वजह से वो चार्जर स्लो चार्जिंग करना शुरू कर देता है मोबाइल फ़ोन के अंदर। तो एक बार अडेप्टर भी चेंज करके देख सकते हैं, खरीदने की जरूरत नहीं है, आप किसी दूसरे का लेकर आधे से एक घंटे में ट्राई कर सकते हैं। अगर प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है तो फिर आप अडेप्टर दूसरा खरीद लेना। तीसरे नंबर पर बताता हूँ, आपका मोबाइल फ़ोन जितने भी वाट का चार्जिंग सपोर्ट करता है ना, आपको उतने ही वाट का चार्जर उसमें लगाना चाहिए। अगर उससे कम वाट का चार्जर उसमें इनपुट करेंगे तो, तो भी आपके मोबाइल फ़ोन में स्लो चार्जिंग होगी। और एक प्रॉब्लम और आती है हार्डवेयर तरीके से, वो मैं आपको आज की वीडियो में क्लियर करने चाह रहा हूँ। आप पास आ जाइए, आपको वो चीज़ बताता हूँ जो मोबाइल रिपेयर वाले आपको कभी नहीं बताएंगे। अच्छा दोस्तों, आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर टाइप ए Charging Port वाला मोबाइल फ़ोन लिया है, ओप्पो ए फाइव एस का ए सोलह, जिसमें Type C चार्जर लगता है। और मैंने लिया है एक आईफोन, और मैंने लिया है यहाँ पर एक आईफोन जो कि है आईफोन सेवन। इसका भी चार्जिंग जैक किस तरीके से क्लीन करना है, आपके पास आईफोन हो या एंड्रॉयड फ़ोन हो, सबके बारे में आपको पता चल जाएगा। वीडियो को लास्ट तक देखना बिना स्किप किए। देखिए, अगर आपके पास आईफोन है, एक सिंपल तरीके से एक सुई ले लेनी है, ठीक है। बहुत से बंदे हैं ना आपको बोलेंगे कि भैया टूथपिक ले लो, टूथपिक से ना जैक आपका टूट सकता है, ये मैं कह रहा हूँ मोबाइल रिपेयर वाला, ठीक है। क्योंकि इसके अंदर की जो पिनें होती है ना, वो टूथपिक उन पिनों में फंस जाती है। सुई से क्या होता है, जो मैल होता है ना टाइट करके फंस जाता है, क्योंकि एक तो मैल हो गया, फिर ऊपर से हमने चार्ज लगाया तो वो मैल और और ज़्यादा टाइट हो जाता है। तो टूथपिक से है ना वो चीज़ वो क्लियर नहीं हो पाती, जो कि सुई से आपका काम हो जाएगा। देखिए, अब सुई को पूरे अंदर डाल के, ये आईफोन के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। आप इसको अंदर डाल के ऐसे ऐसे आपको मूव कराना है सुई को, ठीक है। उसके बाद ऐसे निकालने की कोशिश करेंगे तो इसमें से आपका कुछ ना कुछ निकल आएगा, रुआ वगैरह जो जो बेसिकली हम जेब में डालते हैं ना मोबाइल फ़ोन को डेली यूज़ करने के बाद, तो वो रुआ इसके अंदर फंस जाता है, बस वो निकालना होता है। उसके बाद आपका जो चार्जर होगा वो पूरे तरीके से इसके अंदर इनपुट हो जाएगा। और आईफोन के बारे में एक और टिप्स आपको बताता हूँ। आईफोन अगर आप यूज़ करते हो ना तो आईफोन की Data Cable पर देखना है, ये राइट साइड से अगर गिनते हैं तो पाँचवें नंबर पे और लेफ्ट साइड से अगर गिनेंगे तो चौथे नंबर पे। ये वाली जो पिन होती है ना, ये बिल्कुल ब्लैक पड़ जाती है, इस पर कार्बन इतना जम जाता है कि ये चार्जिंग को सपोर्ट नहीं कर पाता। तो बस आईफोन की Data Cable होगी ना तो दोनों तरफ से देखना ये ब्लैक पड़ चुके होंगे, ये पाँचवीं पिन, ठीक है। इसको आप इस तरीके से सुई से साफ़ कर सकते हैं, उसके बाद हाथ से भी साफ़ कर लीजिए। कई बार दुकान पर कस्टमर आता है, उस जब उससे मैं चार्जर मंगाता हूँ ना तो उसके चार्जर का इतना बुरा हाल हुआ होता है Data Cable का, वो इस पर ध्यान ही नहीं देता और वो सोचता है कि उसके मोबाइल फ़ोन का चार्जिंग जैक खराब हो गया। आपकी चार्जिंग की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, ठीक है। अब आईफोन में आपने सीख लिया किस तरीके से आपको चार्जिंग जैक क्लिक करना। अब मैं सी के बारे में बताता हूँ। Type C का जो चार्जिंग जैक होता है ना, इसमें आप ऊपर की साइड और नीचे की साइड दोनों तरफ इस सुई का यूज़ करेंगे, इसी तरीके से जैसे मैंने आपको आईफोन में करके दिखाया है, ठीक है। फिर साइड से निकालने की कोशिश करेंगे, यहाँ से आप कुछ निकालेंगे। ये मैंने जैक साफ़ कर रखे हैं क्योंकि ये मेरे घर के फ़ोन है, इसीलिए इनको मैं महीने में मैं साफ़ करता रहता हूँ। और इस तरीके से इसमें फिर भी कचरा घुस ही जाता है कुछ ना कुछ इसमें, ठीक है। ये इस तरीके से साफ़ कर लिया हमने। इसके बाद हमारा charging port Type C वाला बिंदास काम करने लगेगा, फास्ट चार्ज भी करने लगेगा, ठीक है। और अब आते हैं टाइप ए के बारे में। ये ओप्पो का ए फाइव एस है, इसमें टाइप ए का चार्जिंग जैक लगा हुआ है। तो इसमें देखिए आपको किस तरीके से साफ़ करना है। आपको बस एक सूती कत्तर ले लेनी है, ठीक है दोस्तों। कत्तर लेना आप, ये इसे हम तो कत्तर ही बोलते हैं, आप पता नहीं क्या बोलते हैं, छोटा सा कपड़े का टुकड़ा ले लो। सूती लेना, सूती मतलब कॉटन, प्योर कॉटन। टेरीकोट मत लेना, टेरीकोट से आपका जैक साफ नहीं होगा, काफ़ी देर तक लगे रहोगे। टेरीकोट अगर आधे घंटे में साफ़ करेगा ना तो ये दो मिनट में साफ़ कर देगा, ठीक है। आपके समझ में आ गया होगा। ऐसे लगाइए, ठीक है। अब उसके बाद इस सुई की मदद से इस कपड़े को अंदर डाल लीजिए, इस तरफ से सुई को पकड़ना टाइप ए वाले जैक में, ठीक है। देखो इस तरीके से ये अंदर चला गया। अब इसको आप इस, इस तरीके से मूव कराइए, आपको कटर कटर की आवाज़ भी आएगी। और ये हमारा चार्जिंग जैक देखिए साफ़ हो गया, इसमें कुछ ना कुछ लग के आ गया ना, इसी की वजह से आपका मोबाइल फ़ोन स्लो चार्ज करा था। जब ये गंदगी साफ़ हो जाएगी बिंदास काम करने लगेगा। बस इतनी सी बात होती है दोस्तों, और इसी चीज़ के लिए हम दुकान पे पहुँचे थे।
Audio Jungle.